ये कैसी भाजबा लोकसभाशेत्र के रण में भाजबा वो खिलाडी है जिसने अपने सभी पत्ते खोलने के साथ सभी परत्याशियों के लिए परचार परशार शुरू कर दिया है लेकिन बड़ी बात ये है कि जिस संग की विचार धारा से भाजबा को चलाया जा रहा है आज उसमें कांग्रेस प्रष्ट भूमी के नेता टिकट हथियाने में काम्याब रहे हैं दस लोक सभा सीटों की बात की जाए तो भाजबा ने पांग्रेस की प्रष्ट भूमी से नेताओं को टिकट देने का काम किया है जहां नरेंद्र मोधिवया मित्षा देश को कॉंग्रेस मुक्त बनाने की बात करते थे आज हरियाना में भाजबा ही कॉंग्रेस मुक्त की जगहें कॉंग्रेस युक्त हो चुकी है इसका जीता जागता उधारन है दस लोगसवा सीटों में से पांच कॉंग्रेस प्रष्ट भूमी के परत्याशियों का उतारना बात करें सोनिपत लोगसवा शेत्र की तो यहां से सांसद रमेश कोशिक को मैदान में उतारा गया है रमेश कोशिक पिछली बार भी भाजपा से ही चुनाव लड़ा था और जीत भी गए थे लेकिन उनकी प्रष्ट भूमी की अगर बात करें तो वो पूर्व में कॉंग्रेस पार्टी से विधायक वह हुड़ा सरकार में संसदिय सचिव भी रहे और वो हरियाणा विकास पार्टी से भी बंसिलाल सरकार में मंत्री रहे है इसी तरह भीवानी से चुनाव लड़ रहे भाजपा परत्याशी सांसद धरम बिर्वी सोहना से कॉंग्रेस के विधायक थे और वो तो शाम से देविलाल की सरकार के समय लोकदल से भी विधायक रहे दो सीटों के बाद तीसरी सीट रोख तक की बात करे तो यहां अरविंद शर्मा को भाजपा ने अपना परत्याशी बनाया है जो की दल बदलने में माहिर खिलाडी है डॉक्टर अरविंद शर्मा दो बार करनाल से कॉंग्रेस के सांसद रहे हैं और एक बार सोनिपत से तो इसी के साथ शिव सैना और बहुजन समाज पार्टी में भी गोता लगा चुके हैं चोथी सीट की अगर बात करें तो वो सबसे होट सीट हिसा रही है यहां से केंद्रियम मंत्री बिरेंदर सिंग के बेटे ब्रजेंदर सिंग को टिकेट दिया गया है इनके पिता बिरेंदर सिंग ने 42 साल तक कॉंग्रेस की राजनिती की है वो कॉंग्रेस के परदेशा धक्ष, हुड़ा व भजनलाल सरकार में मंत्री भी रहे हैं पाँचवी सीट पर विराजमान है गुरुगराम से राव इंदरजीत सिंग जो लंबे समय तक कॉंग्रेस पार्टी में सक्रिय रहे हैं और कॉंग्रेस की मनमोहन सिंग सरकार में केंद्रिय मंत्री भी रहे हैं ये भी वो पाँच उम्मीदवारों के नाम जिन पर भाजपा ने आस्था जताई है जबकि भाजपा पूरे विश्व की सबसे बड़ी पार्टी होने का दम भरती है अब ऐसे में क्या भाजपा को संग से जुड़े वो पार्टी की विचारधारा में लीन भाजपा के कारेकर पाँ में से कोई उम्मीदवार नहीं मिला जो भाजपा ने इन दल बद्रूओं पर ही अपना भरोसा जताया के नाइन मीडिया के लिए राजेंदर कुमार के साथ अरुंदुहन की बिरो रिपोर्ट